नमस्ते दर्शकों, सैमको के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है संजय और इस video में हम JSW infrastructure के IPO के बारे में चर्चा करेंगे। क्या आपको इस IPO को सब्सक्राइब करना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए, जानने के लिए हमारे साथ video के एंड तक बने रहिए। पहले बात करते हैं IPO Details की। तो यह IPO मंडे 25 September को खुलेगा और वेनसडे 27 September को बंद होगा। कंपनी ने IPO की प्राइस बैंड एक सौ तेरह रुपये से एक सौ उन्नीस रुपये रखी है। यह IPO एक पूरा ही फ्रेश इशू है, यानी कि पूरे के पूरे पैसे कंपनी को मिलेंगे। इनका इशू साइज 2800 करोड़ का है। लिस्ट होने के बाद कंपनी की मार्केट कैप तकरीबन 25,000 करोड़ रुपए की होगी प्राइस बैंड के ऊपरी स्तर पर। तो अब जानते हैं कि इन 2800 करोड़ का कंपनी करेगी क्या। कंपनी की कुछ सब्सिडरीज की लोन रिपे करने के लिए और कुछ सब्सिडरीज के कैपेक्स को फंड करने के लिए कंपनी उन सब्सिडरीज में अपना पैसा निवेश करेगी और बचे हुए amount company general corporate purposes के लिए इस्तेमाल करेगी। कंपनी के business के बारे में बात करें तो JSW infrastructure India की second largest commercial port operator है। इन्हें अपना पहला पोर्ट कंसेशन साल 2002 में मिला था और आज की तारीख में इनके पास 9 पोर्ट कंसेशन है। पोर्ट कंसेशन यानी कि उस पोर्ट की सारी ऑपरेशनल एक्टिविटीज़ जैसे कि लोडिंग, अनलोडिंग, कार्गो हैंडलिंग जैसी एक्टिविटीज़ करना। यह generally landlord port authority model में होता है, जहां गवर्नमेंट उस पोर्ट की लैंडलॉर्ड होती है और उस पोर्ट के सारे ऑपरेशनल एक्टिविटीज़ एक प्राइवेट प्लेयर को दिए जाते हैं। यह पोर्ट कंसेशंस काफ़ी लंबे समय के होते हैं, जनरली 30 साल। JSW infrastructure का इंडिया के वेस्ट और ईस्ट दोनों में काफ़ी ही डाइवर्सिफाइड प्रेजेंस है। ये अपने कस्टमर्स को मरीटाइम रिलेटेड सर्विसेज जैसे कि कार्गो हैंडलिंग, स्टोरेज सॉल्यूशंस और लॉजिस्टिक सर्विसेज प्रोवाइड करती है। इनके ऑलमोस्ट सभी पोर्ट्स स्टेट या नेशनल हाईवे से वेल कनेक्टेड है। JSW infrastructure के फाइनेंशियल्स की बात करें तो इनका रेवेन्यूज 40% से बढ़ा है। इनकी एबिटा में भी अच्छी ग्रोथ देखने मिली है और तो और इनका प्रॉफिट पिछले साल की तुलना से दुगना हो चुका है। इनके मार्जिन्स में भी काफ़ी अच्छा विकास देखने मिला है। ओवरऑल इनके फाइनेंशियल्स में काफ़ी इंप्रूवमेंट हुई है। पर JSW infrastructure के कुछ रिस्क है जिसे जानना आपके लिए बेहद ही ज़रूरी है। कंपनी को कंसेशन और लाइसेंस एग्रीमेंट्स गवर्नमेंट देती है और इनके कुछ ऑब्लिगेशंस होते हैं, जैसे कि टाइम पर रॉयल्टी पे करना, पोर्ट का सही इस्तेमाल करना, मिनिमम कार्गो हैंडल करना। अगर इनमें से कुछ भी ऑब्लिगेशंस कंपनी पूरी नहीं कर पाती है तो कंपनी के business और रेवेन्यूज पर प्रभाव आ सकता है। कंपनी के तकरीबन 85% कार्गो वॉल्यूम्स आयरन ओर और कोल से जनरेट होता है। अगर इन कमोडिटीज़ के business या ट्रेड में कभी डाउनटर्न आता है तो कंपनी के रेवेन्यूज पर इम्पैक्ट आ सकता है। कंपनी की 50 से भी ज़्यादा परसेंट रेवेन्यूज रिलेटेड पार्टी यानी कि JSW group से आती है।
साथ ही साथ company two third of the overall cargo JSW group की ही हैंडल करती है। कंपनी एक काफ़ी कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री में है और इनके फ्यूचर एक्सपेंशन के लिए इन्हें फंड्स की ज़रूरत पड़ सकती है। अगर ये फ्यूचर में फंड्स रेज नहीं कर पाए तो इनके बिजनेस और रेवेन्यूज़ पर गहरा असर दिख सकता है। तो अब करते हैं मुद्दे की बात। क्या आपको इस IPO को सब्सक्राइब करना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? जैसा कि आप जानते हैं, JSW infrastructure एक काफ़ी कैपिटल इंटेंसिव और लॉन्ग जेस्टेशन पीरियड business में है, तो इस बिजनेस में न्यू प्लेयर्स का एंट्री लेना काफ़ी डिफिकल्ट है। इस कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री में JSW ने अपने बिजनेस को बहुत ही अच्छे से मैनेज किया है। इनका net debt to equity ratio एक से भी कम का है और इंटरेस्ट कवरेज रेशियो लगभग तीन गुना है। अदानी पोर्ट से कंपेयर करें तो JSW infra के मार्जिन्स काफ़ी सिमिलर है। इनका आरओई और आरओसी अदानी पोर्ट से काफ़ी बेटर है। अदानी पोर्ट्स 36 की पीई पर ट्रेड हो रही है और कंपनी अपना IPO 29 की पीई पर लेकर आ रहा है, प्राइस बैंड के ऊपरी स्तर पर। इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए और कंपनी के फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स और लॉन्ग टर्म रेवेन्यू विजिबिलिटी को नज़र में रखते हुए आपको इस IPO को लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें और ऐसे ही वीडियोस के लिए सैमको के यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.